नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका engineering study पर। तो आज हम जानेंगे rtd को इंस्टॉल करना। rtd मतलब रेजिस्टेंस टेम्परेचर डिटेक्टर। जैसा कि इसके नाम से ही क्लियर है कि टेम्परेचर को डिटेक्ट करके रेजिस्टेंस में आउटपुट देने वाला इंस्ट्रूमेंट rtd कहलाता है। अब rtd को इंस्टॉल कैसे किया जाता है उसको समझने से पहले हम ये देखेंगे कि rtd को इंस्टॉल किया कहाँ जाता है। तो rtd को वहाँ इंस्टॉल किया जाता है जहाँ टेम्परेचर मेजर करना होता है, मतलब किसी टैंक पर या किसी प्रोसेस लाइन में हम rtd को लगा देते हैं। अब क्योंकि rtd temperature मेजर कर रहा है इसलिए rtd को temperature sensor भी कहा जाता है। तो सबसे पहले आप ये कन्फ्यूजन दूर कर लीजिए कि आपको कौन सी rtd यूज़ करनी है, सिंप्लेक्स rtd या डुप्लेक्स rtd. तो दोस्तों अगर आपको टेम्परेचर एक जगह शो कराना है तब आपको सिंप्लेक्स rtd की ज़रूरत होगी, एंड अगर आपको टेम्परेचर दो जगह शो कराना है, दो डिफरेंट लोकेशंस पर शो कराना है, तब आपको डुप्लेक्स rtd की ज़रूरत होगी। सबसे ज़्यादा यूज होने वाली RTD three wire RTD होती है, चाहे आप सिंप्लेक्स ले रहे हो या डुप्लेक्स rtd ले रहे हो। सिंप्लेक्स rtd में कनेक्शंस के लिए एक ही पोर्ट रहता है, मतलब उसमें केवल तीन ही वायर्स रहते हैं कनेक्शंस के लिए। एंड डुप्लेक्स rtd में कनेक्शंस के लिए दो पोर्ट्स रहते हैं, मतलब उसमें छः वायर्स आपको दिखाई देंगे। तो अगर आप सिंप्लेक्स यूज कर रहे हैं तो आपको तीन वायर वाले केबल की ज़रूरत पड़ेगी, एंड डुप्लेक्स यूज कर रहे हैं तो सिक्स वायर वाले केबल की ज़रूरत पड़ेगी। rtd को इंस्टॉल करने के लिए जिन टूल्स की ज़रूरत होगी वो हैं स्लाइड रिंच, नोच प्लायर या plier, wire stripper, multimeter, screwdriver या लाइन टेस्टर। दोस्तों rtd को लगाने से पहले थर्मोवेल को भी लगाया जाता है। थर्मोवेल से rtd को प्रोटेक्शन मिलती है एंड हम rtd को इजीली निकाल कर कभी भी चेक कर सकते हैं। तो पहले थर्मोवेल आपने लगा दिया एंड स्लाइड रिंच का यूज करके rtd उसमें टाइट कर दी। तो आइए अब rtd के कनेक्शंस करना सीखते हैं। तो rtd के कनेक्शन के लिए आपको वायर इंसर्ट करना होगा। आपको rtd में कनेक्शन के लिए तीन टर्मिनल्स मिलेंगे एंड अगर आप डुप्लेक्स rtd यूज कर रहे हैं तो आपको छः टर्मिनल्स मिलेंगे।
मान लीजिए कोई थ्री वायर सिंप्लेक्स rtd है तो उसमें एक पोर्ट होगा एंड तीन टर्मिनल होंगे। एंड इन तीनों टर्मिनल्स पर rtd के अंदर से ही तीन वायर कनेक्टेड रहेंगे। अब इनमें दो वायर सेम कलर के होंगे एंड एक वायर डिफरेंट कलर का होगा। सेम कलर के वायर्स को आपस में शॉर्ट सर्किटेड रखा जाता है, जिनकी कंटिन्यूटी आप मल्टीमीटर से भी चेक कर सकते हैं। एंड एक डिफरेंट कलर का वायर होगा जिसको आप कॉमन वायर भी कह सकते हैं या कॉमन टर्मिनल भी कह सकते हैं। अब आप rtd में कंट्रोल पैनल से आने वाले केबल के वायर्स को लाइन टेस्टर या स्क्रू ड्राइवर की मदद से कनेक्ट कर देंगे। थ्री वायर्स को rtd में कनेक्ट करने के बाद इनका कनेक्शन कंट्रोलर में एंड इंडिकेटर में किया जाता है। कंट्रोलर एंड इंडिकेटर साइड आपको rtd का सिंबल बना हुआ दिखाई देगा। rtd के सेम कलर वायर्स को कंट्रोलर या इंडिकेटर में हम यहाँ कनेक्ट कर देंगे। अब जो एक वायर बचा उसे बचे हुए टर्मिनल से कनेक्ट कर देंगे। मतलब शॉर्ट सर्किटेड वाले वायर शॉर्ट सर्किटेड से कनेक्ट हो गए एंड कॉमन वाला वायर कॉमन से कनेक्ट हो गया। तो है ना कितना सिंपल rtd के कनेक्शंस को करना। तो जिस प्रकार आपने सिंप्लेक्स rtd के कनेक्शन किए उसी प्रकार डुप्लेक्स वाली साइड भी कनेक्ट कर सकते हैं आप। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की video. Thanks for watching the video. ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए। वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक कीजिए। instrumentation की इंग्लिश वीडियोज़ के लिए आज ही हमारे English channel engineering study English को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। Thanks for watching the video.